Hello friends, welcome to Learn Services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक्ट के बारे में, that is called Panchayati Raj extension to scheduled areas act. इसे हम शॉर्ट में PESA Act भी बोलते हैं। साथ में भूरिया कमेटी की रिकमेंडेशन क्यों इंपॉर्टेंट है इसको हम जानेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात है Panchayati Raj extension of scheduled areas act जो है इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रोविजंस हैं उसको डिस्कस करेंगे। इसमें क्या-क्या इशूज हैं, कौन-कौन सी चीज़ें अभी मॉडिफाई की जा सकती हैं और इसमें इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, उसको हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं Panchayati Raj extension of scheduled areas act के बारे में। इसे हम शॉर्ट में PESA Act बोलते हैं। अब देखा जाए तो एज ऑफ नो क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रेजेंट टाइम में। आज़ादी का अमृत महोत्सव अभी हाल ही में सेलिब्रेट किया गया और इसके चलते PESA Act का ट्वेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ सेलिब्रेशन यहाँ पर किया गया। देखिए PESA Act का जो फॉर्मेशन है 1996 में इसको लाया गया था। As of now twenty fifth year हम इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। इसके चलते हमने इसके जितने भी प्रोविजंस हैं उसको प्रॉपर तरीके से डिस्कस किया, क्या-क्या इंप्रूवमेंट उसको हो सकता है उसको भी हमने डिस्कस किया और सबसे महत्वपूर्ण बात है लोगों को जागरूक करने का काम किया। जब भी बात करते हैं पंचायत की तो पंचायत के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो पंचायत का फॉर्मेशन है वो अपने आप में लोकल सेल्फ गवर्नेंस का एक बहुत ही महत्वपूर्ण नायाब नमूना है। लोकल सेल्फ गवर्नेंस के जनक की बात करें तो रिपन का इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है और एज ऑफ नो भारत में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से पंचायती राज को प्रॉपर तरीके से एक संवैधानिक दर्जा भी दिया गया है। यदि हम यहाँ पे बात करें तो बहुत सारी कमेटीज के नाम आपको पता होना चाहिए, जैसे बलवंत राय मेहता कमेटी का इंपॉर्टेंट नाम है। बलवंत राय मेहता कमेटी ने यहाँ पर थ्री टायर सिस्टम को प्रपोज किया था और उसके चलते राजस्थान के नागौर जिले में पहली बार हमें पंचायती राज सिस्टम देखने के लिए मिला। इसके अलावा देखा है तो उसके बाद अशोक मेहता कमेटी भी काफी महत्वपूर्ण है। अशोक मेहता कमेटी जो है मोरारजी देसाई साहब के टाइम में लाई गई थी। अब देखा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण बात है सिंघवी कमेटी। सिंघवी कमेटी की रिकमेंडेशन इतनी इंपॉर्टेंट है कि उसी कमेटी की रिकमेंडेशन के द्वारा पंचायती राज सिस्टम को एज ऑफ now एक संवैधानिक दर्जा मिला है। तो कुछ कमेटीज हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। Now the next important point is that PESA act 1996 क्यों लाया गया। देखिए पता होना चाहिए Panchayat extension to scheduled areas act 1996 जो लाया गया उसका पर्पस क्या था। देखिए स्टार्टिंग में देखा जाए तो जब हमारे यहाँ पंचायती राज सिस्टम को हमने संविधान दर्जा दिया उसमें बेसिकली हर जगह इसको अप्लाई किया गया, लेकिन जो शेड्यूल्ड एरियाज हैं वहां से एग्जेम्प्ट कर दिया गया। शेड्यूल्ड एरियाज में बेसिकली उसको एक्सटेंड नहीं किया गया। आपको पता होना चाहिए जो प्रॉपर ओरिजिनल जो हमने सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से जो प्रोविजन लाए थे पंचायती राज सिस्टम के लिए, थ्री टायर सिस्टम को हमने प्रपोज किया था, उसमें एक आर्टिकल था आर्टिकल 243 एम, इसके द्वारा हमने ये पंचायती राज सिस्टम को शेड्यूल्ड और ट्राइबल एरियाज में रेस्ट्रिक्ट कर दिया था। हमने इसको रेस्ट्रिक्ट इसलिए किया था कि कहीं ऐसा ना हो कि वहाँ की जो ऑटोनॉमी है वो ख़राब हो जाए और वहाँ पे जो कल्चर है वो डैमेज हो जाए, इसलिए जो उनका खुद का एक पंचायत सिस्टम था उनका खुद का, तो उसी सिस्टम को कंटिन्यू रखा गया। लेकिन बाद में Panchayati Raj extension of scheduled areas में कई सारे नए प्रोविजन ऐड किए गए और उसके साथ में उसको वहां पे लागू किया गया। तो एज ऑफ नो पंचायत को हमने जो शेड्यूल्ड एरियाज और ट्राइबल एरियाज हैं वहां पर भी हमने लागू कर दिया। तो 243 एम के द्वारा एग्जेम्प्ट किया था, लेकिन बाद में अब इसको हमने PESA Act 1996 के माध्यम से हमने जो ट्राइबल एरियाज है वहां पर भी इसको लागू कर दिया है। तो पहली बात तो ये पता होना चाहिए। तो आप समझ चुके होंगे इसका पर्पस क्या है, सेल्फ गवर्नेंस जो है ये शेड्यूल्ड एरियाज तक भी हम पहुंचा सकें, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। पार्लियामेंट के द्वारा 1996 में इसको इनैक्ट किया गया। ये कई बार पूछा जाता है कब इनैक्ट किया गया, तो आपको वो ईयर पता होना चाहिए। यदि हो सके तो दिन ही पता होना चाहिए, 24 दिसंबर 1996 को ये फोर्स में लाया गया था। पैसा की बात करें ट्राइबल लेजिस्लेशन में, जो हमारे अनुसूचित जनजाति की जो आबादी है, जो हमारे आदिवासी समाज के लोग हैं, उनको उनको एक प्रकार से कह सकते हैं कि सेल्फ गवर्निंग के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण एक टूल कह सकते हैं, दैट्स पैसा, है ना। मतलब उनको डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में उनको भी शामिल किया जाए और सेल्फ गवर्नेंस किया, किया, क्रिएट किया जाए, तो ये पैसा उसमें एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। Now if you talk about the next important point, देखिए भूरिया कमेटी की रिकमेंडेशन उन्नीस सौ पंचानवे में लाई गई। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से जब पंचायती राज सिस्टम को हमने एक संवैधानिक दर्जा दिया, उस समय आर्टिकल 243 एम में प्रोविजन डाल दिया था कि ये शेड्यूल्ड और ट्राइबल एरियाज में नहीं लागू किया जाएगा। लेकिन भूरिया कमेटी की रिकमेंडेशन उन्नीस सौ पंचानवे में आती है और उन्होंने बोला कि पंचायत का एक्सटेंशन शेड्यूल्ड एरियाज में भी किया जाए और उसी के माध्यम से PESA Act 1996 लाया गया और इसके चलते पंचायत को एक्सटेंड कर दिया गया ट्राइबल एरियाज में भी। तो ये कह सकते हैं ये एक महत्वपूर्ण स्टेप था। तो भूरिया कमेटी का रिकमेंडेशन आपको याद रखना चाहिए। कई बार एग्जाम पूछा जाता है कि भूरिया कमेटी किस चीज़ से संबंधित है, तो ये चीज़ें हमें पता होना चाहिए। तो पैसा की बात करें तो देखिए हमारे देश में यूजुअली जो ग्राम पंचायत होती है वहां पर जो स्टेट की जो लेजिस्लेचर होती है, स्टेट की जो विधानसभा होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है, उसका इंटरफेरेंस काफ़ी ज़्यादा चलता है। लेकिन यहाँ पर पैसा में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, जो ग्राम सभा है उसको एब्सोल्यूट पावर दिए गए हैं। मतलब ग्राम सभा के डिसीजंस को state government convert basically change नहीं कर सकती है। मतलब they will not have the authority to change the Gram Sabha. मतलब ग्राम सभा का जो सिस्टम है या उसके द्वारा लिए गए डिसीजंस को चेंज नहीं कर सकते। इसके चलते ये इसलिए दिया गया था कि मान लीजिए ग्राम सभा है, चूंकि ट्राइबल एरियाज में छोटे छोटे एरियाज होते हैं तो वहां पर उन लोगों का खुद का एक कल्चर होता है। तो हमने सिस्टम इसलिए लाया है कि कई बार ऐसा होती है राज्य सरकारें जो होती है अपने फायदे के लिए कुछ नए लेजिस्लेशन आते हैं, कई सारे एक्ट लाते हैं, तो उसमें उस ट्राइबल एरियाज को बेनिफिट नहीं मिल पाता है। तो उससे हमें प्रोटेक्शन देने के लिए हमने इस एक्ट में एक ऐसा प्रोविजन रखा जिसमें ग्राम सभा के द्वारा लिए गए डिसीजन को राज्य की जो सरकार है, राज्य विधानसभा जो है, उसको चेंज नहीं कर सकती है। मतलब ग्राम सभा को हमने कई सारे पावर दिए। इसके अलावा एक और चीज है, Gram Sabha can not be curtailed by higher level. मतलब ये चीज मैंने डिस्कस कर दिया कि हायर लेवल पे एक प्रकार से कह सकते हैं ग्राम सभा को हमने इंडिपेंडेंस दिया, स्वतंत्रता दिया। अब इस एक्ट के कुछ महत्वपूर्ण फीचर जान लीजिए। ग्राम सभा की बात करें तो ग्राम सभा अप्रूव करेगा कौन सा प्लान हमें फॉलो करना है, कौन सी प्रोग्राम यहाँ पे चलेंगे, कौन सी पॉलिसीज को हम फॉलो करेंगे, तो ये सारी चीजें जो है ग्राम सभा ही अप्रूव करती है। तो ग्राम सभा एक बहुत ही महत्वपूर्ण अथॉरिटी होती है जो PESA Act के अंतर्गत इनको इंपॉर्टेंट पावर दिए गए कि ये सारी चीज़ों को यहाँ पर अप्रूव करेंगे। ग्राम सभा की बात करें तो जो भी जो ट्रैवल के जो कल्चर्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, जो हमारे आदिवासी समाज के जो कस्टम्स हैं, कल्चरल आइडेंटिटी है, उसको सेफ गार्ड करने का काम करेगा। प्रिजर्व का मतलब है संरक्षण करने का काम करेगा। मतलब जो एक्सटर्नल एजेंसीज कोई बाहर से आता है और वहाँ पे कल्चर को डैमेज करने की कोशिश करता है तो ग्राम सभा उसके अगेंस्ट में एक्शन भी ले सकती है। ग्राम सभा जो है यहाँ पर बेनिफिशरी डिसाइड करेगी किसको इसका बेनिफिट दिया जाएगा, जो स्कीम्स यहाँ पे चलाई जाएंगी उसका बेनिफिट कौन कौन से लोगों को मिलेगा। ग्राम सभा की बात करें, ये यहाँ पे जो एम एफ पीज हैं इसकी ऑनरशिप भी इन्हीं के पास में रहेगी। सबसे बड़ी बात है जो यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट्स है इसका अप्रूवल ग्राम सभा करेगा। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स किसको कितना दिया जाएगा ये डिसाइड ग्राम सभा करेगी। तो ग्राम सभा के पास देखा जाए तो एक प्रकार से बहुत सारे पावर हैं, लैंड एक्विजिशन के भी पावर इनके पास रहेंगे। ऐसे कई बार ऐसा देखा गया है कि जो ट्राइबल एरियाज होते हैं वहाँ पे गवर्नमेंट कई सारे प्रोजेक्ट तो रन करती है, लेकिन उसका जो बेनिफिट है वहाँ पे जो आदिवासी समाज रह रहे होते हैं उनको बेनिफिट कई बार ट्रांसफर नहीं हो पाता है। लेकिन इसके चलते यहाँ पर PESA Act में प्रोविजन डाला गया कि ग्राम सभा ये सारी चीजें डिसाइड करेगी। Evenly management of minor water bodies हैं, ग्रांट ऑफ लाइसेंस है, माइनिंग लीज है। माइनिंग कई बार होती है तो माइनिंग होने पर जैसे मान लीजिए जैसे झारखंड में कई जगह माइनिंग हो रही है तो उसमें कई बार बेनिफिट जो है उसको वहाँ के ट्राइबल्स जो हैं उनको नहीं मिल पाता है, और ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी, है ना। तो सबसे बड़ी बात है power of to prevent alienation of land. कई बार ऐसा देखा जाता है कि जैसे मान लीजिए ट्राइबल्स हैं और उनके पास लैंड है, उनका लैंड जो है बाहर के लोग आए उन्होंने सस्ते दाम पे खरीद लिया, उनको तो पता भी नहीं होता कि उनके लैंड की कीमत कितनी है। मान लीजिए सपोज करिए यहाँ पर एक एकड़ का लैंड है और एक एकड़ जो है एक अच्छी एरिया में हम देखें तो उसकी कीमत करोड़ों में होती है, लेकिन यदि वहाँ पे चले गए और वहाँ पे वो लैंड है और पता चला वहाँ माइनिंग की पॉसिबिलिटीज़ भी हो और वो एक एकड़ लैंड आपने खरीद लिया और पता चला वो आपने दस हज़ार में ही खरीद लिया और उनको पता भी नहीं है तो उन्होंने दस हज़ार रुपये बेच भी दिया, उन्हें लगा दस हज़ार रुपये तो बड़ा अमाउंट है। तो ये सारी चीज़ें जो है तो ग्राम सभा इस चीज़ को इंश्योर करने का काम करेगी कि यहाँ पे एलिनेशन ऑफ लैंड ना हो, बाहर के लोग आके वहाँ पे लैंड में जो है कब्जा ना कर ले, है ना। तो ये भी चीज़ें हैं। वैसे हमारे देश में ये समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है कि हमारे यहाँ जो ट्रैवल्स हैं उनके जो अधिकार हैं उनका संरक्षण उस हिसाब से नहीं हो पाया है जिस हिसाब से होना चाहिए। हमारे देश में जो आदिवासी समाज है वो एक मूल निवासी समाज है, लेकिन फिर भी वो अपने अधिकारों के लिए आज भी बहुत ही बुरी तरह से स्ट्रगल कर रहा है। और यदि हम देखें हमारे मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो वहाँ पे अलीराजपुर एक ऐसा जिला है जहाँ पे आदिवासी समाज की संख्या 89% है, लेकिन वहाँ पे जो एजुकेशन की बात करें वो काफ़ी पीछा है, पिछड़ा है। मध्य प्रदेश नहीं बल्कि पूरे देश में लिटरेसी रेट में सबसे पीछे आता है। तो कहीं ना कहीं एक कंसर्न है कि जो गवर्नमेंट की जो सेंसिटिविटी है जो ट्राइबल एरिया आदिवासी समाज के क्षेत्र रूप में के तरफ, तो वो एक बहुत ही इनसेंसिटिव कई बार नजर आती है। हालांकि गवर्नमेंट को यहाँ पे सेंसिटिविटी के साथ डिसीजन लेना चाहिए।
पावर्स एंड फंक्शंस की बात करें तो लगभग लगभग चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं, जैसे लैंड एक्विजिशन करना है। लैंड एक्विजिशन का मतलब होता है लैंड लेना। जैसे मान लीजिए कई बार लैंड गवर्नमेंट एक्वायर करती है, मान लीजिए रोड बनाने के लिए, कोई प्रोजेक्ट बनाने के लिए, तो ये सारा राइट किसके पास रहेगा? ग्राम सभा के पास रहेगा। ग्राम सभा के अथॉरिटी के बिना आप नहीं कर सकते, मतलब they will have the power. मान लीजिए कहीं लैंड एक्विजिशन किया गया तो वहां पर रिहेबिलिटेशन का काम, रिहेबिलिटेशन का मतलब यह है कि जो डिस्प्लेस होंगे ना कि कहाँ पे जाएंगे बसने उसके बाद में। जैसे मान लीजिए कहीं पर एक हाइडल प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया पानी का, है ना, एक डैम बनाया गया, तो डैम बनने के बाद में वहां से लोगों को बाहर निकाला जाएगा, वहां पे उन्हें डिस्प्लेस रिप्लेसमेंट किया, रिहेबिलिटेशन किया जाएगा, तो वो कहाँ पे किया जाएगा ये सारा डिसाइड कौन करेगा? ग्राम सभा करेगी। प्रोटेक्शन ऑफ ट्रेडिशनल बिलीफ्स, जो हमारे आदिवासी समाज के उनके जो बिलीफ हैं, विश्वास हैं और जो उनकी कल्चर है उसको यहाँ पर प्रोटेक्ट करने का काम करेगी। ऑनरशिप जो है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है उसकी ऑनरशिप उनके पास होगी। रेजोल्यूशन ऑफ लोकल डिस्प्यूट, जो भी छोटे लेवल पे जो लड़ाई झगड़ा होता है उसको रिजॉल्व करने का काम वही करेंगे। लैंड एलियनेशन डिस्कस कर चुके हैं। मैनेजमेंट ऑफ विलेज मार्केट, जो गांव के जो मार्केट है उसको मैनेजमेंट करने का काम करेंगे। Right to control production, distillation and prohibition of liquor, जो लिकर है उसको प्रोहिबिट करने का काम या उसको जो भी प्रोडक्शन करने का काम वो करेंगे। Exercise to control over money lending, money lending कई बार मनी लैंडिंग में बहुत बड़ा इशू होता है। आ, हमने बहुत सारे मनी लैंडर्स को देखा है जो क्या करते हैं गांव में, आज भी ये सिस्टम चल रहा है कि जैसे मान लो हज़ार रुपये दिए हैं किसी को, तो उनका फिर क्या होता है, सौ रुपये की जो किस्त होती है ना वो हर महीने की हो जाती है, मतलब ये सिर्फ ब्याज की होती है, मूलधन तो अलग है। तो इस हिसाब से कई बार मनी लैंडर्स जो हैं वो जो गरीब तबका होता है उसको बहुत ही बुरी तरह से एक्सप्लॉयटेशन करते हैं। तो यहाँ पर ग्राम सभा को डिसीजन लेने का अधिकार है कि इस तरह से मनी लैंडिंग ना हो पाए, है ना, that's also very important. Any other rights involve in the scheduled area tribes, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन सबसे महत्व बात है यदि बैंकिंग सिस्टम को वहाँ पे लाया जाए तो ज़रूर इससे बेनिफिट मिलता है कि जो आम आदमी है उसको बहुत ही आसानी से आ, सस्ते दाम पे ब्याज मिल जाती है, सस्ते दाम पे बेसिकली उसको पैसा मिल जाता है, लोन मिल जाता है सस्ते ब्याज पे, तो इससे भी उसको बड़े बेनिफिट मिलता है। तो ये भी इंश्योर करने का काम ग्राम सभा यहाँ पे कर सकती है। कौन कौन से इशूज हैं एज ऑफ नो पैसा के सामने? स्टेट गवर्नमेंट कई बार देखा जाता है तो वो उन्होंने प्रॉपर तरीके से लॉज नहीं लाए होते हैं कि शेड्यूल्ड एरियाज में किस तरह से लॉज लाए जाएं जो कि नेशनल लॉज को एक प्रकार से कंसोनेंस करे, मतलब उसके हिसाब से हो। तो कई बार देखा है तो यहाँ पर पैसा ला तो दिया गया है लेकिन इसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। जैसे कहते हैं कि नियम तो आपने खूब बना दिए लेकिन जब इंप्लीमेंटेशन की बात करें तो उसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। ऐसे एज ऑफ नो हमारे देश में शेड्यूल्ड ट्राइब की जो आबादी है वो लगभग आठ परसेंट से ऊपर है थोड़ा सा, लेकिन साढ़े सात परसेंट का रिजर्वेशन है। लेकिन यदि हम बात करें हमारे देश के टॉप ऑर्गेनाइजेशंस में यदि शेड्यूल्ड ट्राइब का रिप्रेजेंटेशन दिखा है तो आज भी नगण्य है। मतलब रिजर्वेशन तो ला दिया गया लेकिन उसका इंप्लीमेंटेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाया है, मतलब जो एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं उसको प्रॉपर तरीके से सिलेक्शन नहीं हो पाता और प्रॉपर तरीके से कई बार उनको अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाता, मतलब जितनी भागीदारी उनको मिलना चाहिए वो भागीदारी नहीं मिल पाती। भले एक्ट बना है, रूल्स बने हैं, लेकिन कई बार उसका प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाता है। दूसरा, partial implementation has worsened self governance in Adivasi areas.
मतलब पार्शियल इंप्लीमेंटेशन यदि होता है तो उससे दिक्कत क्या होती है कि जो सेल्फ गवर्नेंस का जो हमने आइडिया बनाया था वो इंप्लीमेंट नहीं हो पाता। अब यहाँ पे झारखंड का एग्जांपल दिया है, लेकिन झारखंड ही नहीं, उसमें सारे सारे राज्य हैं, मध्य प्रदेश भी उसमें से अछूता नहीं है। मध्य प्रदेश में भी शेड्यूल ट्राइब की हालत बहुत ख़राब है। मध्य प्रदेश के अलावा यदि हम बात करें, बहुत सारे हमारे जो नेबरहुड के स्टेट्स हैं, जैसे राजस्थान में हालत बहुत अच्छे नहीं है, या जहाँ भी शेड्यूल्ड एरियाज़ की बात करें, स्पेशली यदि हम बात करें कि नॉर्थ ईस्टर्न जो स्टेट्स हैं वहाँ भी कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है, है ना। तो ये सारी चीज़ें कंसर्न क्रिएट करती हैं, तो सेल्फ गवर्नेंस इस तरह से होना चाहिए प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है। हालांकि झारखंड तो हालांकि फिर भी बहुत अच्छा है, वहाँ कंडीशन इतनी ख़राब नहीं है, लेकिन मध्य प्रदेश जैसे राज्यों की कंडीशन जो है थोड़ा सा अच्छी देखने को नहीं मिलती। इसके अलावा पैसा की बात करें तो ये बोला जाता है कि ये डिलीवर अपना नहीं कर पाया because lack of clarity. कई बार क्या होता है कि यहाँ पे गवर्नमेंट रूल्स बनाती है, जैसे हमारे गवर्नमेंट के जो विजन होते हैं कई बार वो क्लियर नहीं होते, या गवर्नमेंट का जो will power होता है वो प्रॉपर तरीके से क्लियर नहीं होता। जैसे हमारे मध्य प्रदेश, हमारे देश में स्पेशली हम ओबीसी की बात करें तो देखिए एससी और एसटी की आबादी का तो पता है हमारे देश में कि कितना है, जाति जनगणना हुई पता चला कि हाँ एस सी एस टी की आबादी कितनी है। ओबीसी की जाति आधारित जनगणना अभी तक हुई नहीं बेसिकली, तो even we don't have the idea कि ओबीसी की आबादी हमारे देश में कितनी है। वो पुराना वाला जो सेंसस था 1931 वाला अंग्रेजों के टाइम में हुआ था, वही वाला सेंसस है, उसी का डेटा अभी हम ले रहे हैं। लेकिन द थिंग is that यदि ये डेटा हमारे पास में होते तो शायद चीज़ें प्रोसेस करना आसान होता। तो यहाँ पे गवर्नमेंट का जो will power है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। गवर्नमेंट कई बार उसको सोचती, हेजिटेट करती है कि चलो ठीक है इसको टाल दो, बाद में देखा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें भी गवर्नमेंट की कई बार ये शो करती है कि गवर्नमेंट के अंदर will power नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट ही बेसिकली इसमें एक्शन लेती है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट भी कई बार इसमें प्रॉपर तरीके से एक्शन नहीं ले लेती। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें सोशल ऑडिट की बात करें, कई सारे राज्यों में किए गए, तो वहाँ पे देखा है तो बहुत सारी जो डेवलपमेंट स्कीम है वो अप्रूव तो कर दी जाती हैं पेपर में बाई ग्राम सभा, लेकिन उसका प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं हो पाता, क्योंकि हम लोग प्रॉपर तरीके से उसका ये मैकेनिज्म नहीं देख पाते कि उसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंटेशन कितना हुआ है, कितने परसेंट इंप्लीमेंटेशन हुआ। तो ये भी चीज़ यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। तो ये रहा PESA Act के बारे में, lot of things we have discussed. और आपके सामने क्वेश्चन है, भूरिया कमेटी किस चीज़ से संबंधित है, आपको कमेंट कर बताना है, बैंकिंग, पैसा, पॉवर्टी लाइन या प्राइवेटाइजेशन ऑफ गवर्नमेंट कंपनीज। तो ये रहा डिस्कशन इस टॉपिक के बारे में। लेकिन जो नए फ्रेंड्स हैं वो Learn Services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे क्लासेस की इन्फॉर्मेशन शेयर किया जाती है, तो आप इसके माध्यम से भी आप उनसे जुड़ सकते हैं। और यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, या उसको शेयर कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया then subscribe channel. मुलाकात करते हैं आप लोग फिर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।